दोस्तों, आज हम जा रहे हैं बिना गैस जलाने मिठाई बनाने। सिर्फ़ पाँच चीज़ों से बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा और झटपट बनने वाला ये मिठाई है। देखिए कितना बढ़िया बन चुका है। पूरा वीडियो देखिएगा आप लोग, तब पता चलेगा कि कैसे बना है।
हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे आप लोग। आज हम जा रहे हैं बिना गैस जलाए मिठाई बनाने, जिसमें कि हम एक कप करीब ले लिए हैं फ्रेश मलाई घर का। अब हम इसको डाल देते हैं। और हम ये चीनी लिए हैं, चीनी मिक्सर में हम इसको हल्का सा ग्राइंड कर दिए थे तो ये भी हम डाल देते हैं और हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। चीनी और मलाई को इस तरीके से एक साथ में हम मिक्स कर दे रहे हैं। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम एक कप करीब नारियल का बुरादा है, इसको हम इसमें डाल के इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको भी हम अच्छे से डाल के इस तरीके से मिक्स कर ले रहे हैं। देखिए कितना बढ़िया सा ये मिक्स हो रहा है। तो ऐसे ही हम चला करके मिक्स कर ले रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी छोटी इलायची पाउडर, इससे खुशबू अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। तो ये हम छोटी इलायची की पाउडर डाल दिए हैं। और ये खाने वाला मिल्क पाउडर दो चम्मच ये हम डाल देंगे इसमें। तो ये दो चम्मच है ही मेरा, हम थोड़ी सी ज़्यादा है डाल देते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। ऐसे हम बढ़िया से चला करके मिक्स कर लेते हैं। अब भुना हुआ चना इस पर हम छिलका उतार लिए हैं और ये भी एक कटोरी करीब है, इसको डाल देते हैं इसमें मिक्सर में। इसको बढ़िया से पीस लेंगे, पाउडर जैसे बना लेंगे, तो इसको पीस लेते हैं। तो चना ये देखिए बहुत अच्छा सा पिसा गया है, बहुत बारीक पिसा, एकदम पाउडर की तरह पिसा गया है। अगर जो नहीं पिसा पाता है तो इसको छन्नी से छान करके डालिएगा। हमारा बढ़िया पिसा गया है तो हम इसी तरीके से इसमें डाल दिए हैं और इसको भी हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। हम केसर का दूध रखे हैं, पहले से थोड़ा सा केसर डाल करके दूध रखे हैं, इसको हल्का सा डालेंगे और इसी से हम इसको मिक्स कर लेंगे। बढ़िया सा इसको ऐसे हम मिक्स कर ले रहे हैं, चला चला करके ऐसे ही पूरा एक साथ हम मिक्स करके। तो हम इसमें अब प्लेट ले लिए हैं, प्लेट में इस तरीके से घी लगा दे रहे हैं।
और ये देखिए, ये हम तैयार कर लिए हैं। ये कितना बढ़िया तैयार हो चुका है। अब इसका हम पाउडर गिरा के इस पर घी है जो, इसी में पाउडर गिराएँगे, गरीब बुरादा वाला। उसको गिरा करके ऐसे हम कर लेंगे। इसका हम इस तरीके से रोल बनाएँगे और इस पे हम ऐसे कर लेंगे। तो इसको एक हम शेप दे देते हैं और फिर इसको हम चाकू से काट लेते हैं। एक बढ़िया अपने में शेप हो गया है ये। और ऐसे हम इसको चाकू से काट लेंगे। इस पर हम ऊपर से इस तरीके से पिस्ता लगा दे रहे हैं। आपके पास केसर हो तो केसर भी लगा दीजिए। अब बहुत आसान झटपट बन जाता है, आपके किचन का सामान है ये। अब इसको हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दे रहे हैं। ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा और देखने में, खाने में बहुत टेस्टी है ये। तो इसको हम फ्रिज में डाल देते हैं 10 मिनट के लिए।
तो दोस्तों 10 मिनट के लिए हम फ्रिज में इसको रख दिए थे। मिठाई ये बिल्कुल सेट हो चुका है। ये कितना बढ़िया सा ये बन चुका है और बहुत अच्छा मिठाई है। बनाएगा, खाएगा, कमेंट करके ज़रूर बताएगा कैसा बना है।